वेलकम टू आर यूट्यूब चानल नोह में पैथी एंडिया सम्रिदी शामाइज हीर टू एडियू और आज की वीडियो में आपको डायथेसिस के बारे में बताने वाली हूँ क्योंकि आप देखोगे कि मियाथेसिस, टेंपरामेंट, ससेप्टिबिल्टी कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो हर स्टूडेंट को पता ही होने चीएं विकाज आपसे कोशिन पेपर हैं पूछे ही जाने वाले सवाल हैं अगर आपने मियाथेसिस के बारे में बताती हूँ अगर मैं बहुत ही असान भाषा में बोलूँ तो वो है किसी भी इनसान की बिमारी की तरफ जो टिंडेंसी है टिंडेंसी टूवर्ड्स डिजीज ठीक है वो होता है डियाथेसिस कि कोई भी इनसान है उसके बिमारी के लिए जो टिंडेंसी है वो है डियाथेसिस ठीक है बहुत आसान शब्दों में मैं आपसे बात कर रही हूँ तो इसको प्लीस समझने की कोशिश करना ठीक है तो एक तो बात हो गई कि बिमारी के लिए टिंडेंसी जो है बहुत से लोग होते हैं जिनको यह होता है कि आपको बहुत से लोग मिलेंगे जिनको नोस ब्लीडिंग की ही टिंडेंसी होती है है खून नाक से बहने लग जाता है बार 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 ठीक है तो आप देखोगे कि यह जो है वो इनहरिटेड भी होता है कि या तो उसकी फैमिली हिस्ट्री में चीज चल रही है फैमिली रूट्स में चीज चल रही है या यह हो सकता है कि यह एक्वाइर्ड हो कि बहार से अडप्ट किया हुआ हो ठीक है तो यह दोनों चीज़े हो सकती है अगर दूसरे टर्म में मैं आपसे बात करूँ अगर आपको यह वाली लाइन समझ में नहीं आई हो तो simply जो डा करती है जो टिशु को एक certain way में react करवाती है किसके regarding कोई external stimuli आया ठीक है वो भी certain होगा तो टिशू को react कराती है certain way में certain external stimuli के लिए और जो person है उसको किसी certain disease के लिए susceptible कर देती है ठीक है जो किसी इनसान को कोई certain disease है उसके लिए susceptible कर देती है तो it is simply the condition of the body which makes the tissue to response in the certain way to external stimuli फिर वो क्या करता है वो इनसान को एक certain disease है उसके लिए susceptible कर देती है तो ये एक बहुत ही easy language में फिर मैंने आपको टॉम बता दी कि इसमें क्या हो रहा है कि टिशू जो है वो किसी certain तरीके से ही react कर रहे है किसी certain stimuli के लिए और किसी बिमारी के लिए उसको susceptible बना रहे है वो certain बिमारी है ठीक है ये एक बात हो गई यानि की जो डायथिस है वो simply क्या है नॉर्मल से susceptibility और जो डिजीज है एक्सप्रेस नहीं हुई है अभी डिजीज नॉट एक्सप्रेस्ट ठीक है इसके बीच में डायथिस है ठीक है यानि कि वो इस उनसान की susceptibility भी नॉर्मल नहीं रहने देता और डिजीज को एक्सप्रेस भी नहीं होने देता वो डिजीज है ठीक है डिजीज एक्सप्रेस उसके बाद हो जाएगी तो क्या है कि वो अपने आप ही सिम्टम्स दिख जाएंगे ठीक है जिसकी टूटालिटी जो है वो डिजीज बनाती है पर डायथिस इस सिंप्ली टेंदेंसी टुवर्ड जा डिजीज की इस बीमारी के लिए तो इस इंसान की टेंडेंसी है फैमिली रूट में चल रही है या फिर इसने क्वाइट कर है डेवियेशन इन ससेप्टिबिल्टी यह क्या कर रहा है कि जो ससेप्टिबिल्टी है उसमें डेवियेशन शो कर रहा है जो एक ऐसी लिमिट तक नहीं है कि आप उसको कैदोगीर बिमारी हो गई है ठीक है वो तब ही होगी जब एक्स्टरनल स्ट्यूमलाई जो है उसको बार बार ट्रिगर आउट करेंगे तो आपको बिमारी दिख जाएगी ठीक है जैसे जबोज कोई इनसान है उसके फैमिली रूट में यही है कि जरा सी भी स्ट्रेस लेके नोस ब्लीड होने लग जाती है तो स्ट्रेस इस फेक्टर जो उसके नोस ब्लीड का कारण है ठीक है औ यह होता है तो यह होता है कि जो डिजीज है वो भी पूरी डेवलप नहीं हुई है लेकिन बार-बार क्या होता है कुछ स्ट्यूमलाइज आकर उसको एग्जाजरेट कर देता है ठीक है तो दिस इस दर डेफिनेशन अव डाइथिस तो मैं एक बार और आपको बता देती कि it is a tendency towards a disease ठीक है और condition वो condition है जिसमें जो टिशू है वो एक ऐसे certain way में react करते हैं किसी इस्ट्यूमलाई के लिए और एक certain disease create हो जाती है ठीक है यानि कि वो इनसान उसके लिए susceptible हो जाता है susceptibility is what ability of an organism to receive an stimuli and act accordingly ठीक है तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि वो उस इस्ट्यूमलाई को जादा response दे रहा है क्योंकि वो उसके लिए पूरा का पूरा डायथिस में यानि कि उस tendency में है ठीक है तो normal susceptible भी नहीं है इंसान की और disease expressed भी नहीं हुई है पूरी बट जब भी बार बार externus चुमला आएगा तो वो condition show होगी ठीक है तो यह है definition और example of the diathesis तो मुझे उमीद है आपको समझ में आगे कर diathesis होता क्या है ठीक है ज्यादा परिशान होने की जुरत नहीं है जो मैंने आपको बताया है इसमें वही आपको ध्यान रखना है और अगर आपको मियाजम क्या है वो समझना है तो आप इस वीडियो के description में जाकर उसको समझ लेना वहां पर मैंने video link दे रखिए वहां जाकर आप समझ सकते हो और अगर आपको purchase करने है book तो भी उसका link आपको description मिल जाएगा बहुत अच्छे से मियाजम उसको बता रखा है और बहुत ही concise form में तो उसकी book आप purchase कर सकते हो तो उसका link भी आपको description मिल जाएगा all right so that's all for the today's video I hope आपको वीडियो काफी पसंद आई होगी कावे interesting लगी होगी so अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इससे like share करना मत भूलना और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो इससे subscribe जरूर कर देना so thanks for watching नो हमें पैथी